प्रेजिस यूज़ इन दा लेसन लोस्ट सप्रिंग बाई अनिस चंग बारवी क्लास के स्टूडेंट के लिए उनके लेसन लोस्ट सप्रिंग में जो इंपोर्टेंट वर्ड्स और फ्रेजिस यूज़ की गई हैं उनको मैं डिसकुस कर रहा हूं पर्स वर्ड इस रैग पीकर रैग पीकर कौन होते हैं कुड़ा करकट चुनने वाले एनिवन वो पिक्स अप टॉर्ण क्लोस वेस्ट मुटीरियल लाइंग हीर अन दियर इस कॉल्ड रैग पीकर कानून गवर्मेंट के द्वारा बनाए जाते हैं इनक्ट किये जाते हैं थर्ड वर्ड इस एक्सप्ट ये प्रोनुंसेशन आपको दी हुई है एक्सप्ट जिसे एक्सप्ट कोई पैसेज हो सकता है टेक्स्ट का अपीस ओप टेक्स्ट स्टोरी है या पोएम है अगर उसके किसी एक स्टेंजा को उठा लिया जाए that is called accept accept a piece taken from a text is called accept कोई पैसे कोई स्टेंजा कोई भी लोंग स्टोरी का हिस्सा होता है that is also called accept scourging here the job of the rag pickers searching valuables from the garbage is not less than a scourge scourge क्या होता है that also means a punishment punishment से कम नहीं होता है यह जो rag picker valuables ढूंडते हैं जिस तरीके से यह मशकत करते हैं hard work करते हैं और hard work करने के बाद भी कई बार इनको कुछ हासिल नहीं होता कुछ भी प्राप्त नहीं होता in that context the writer anis young says that their job is not less than a scourge pronunciation of the word scourge is also given something that causes a great trouble is called scourge कडी में नक करते हुए कुछ ढूंने में सपल होना fifth word is mutters it means to speak in a low voice दभी आवाज में कुछ बोलना sahib mutters something glibly glibly the root word is glib and it means to speak in a confident manner but it lacks in careful thought and honesty he said glibly means उसने फटाफट कह दिया पूरे विश्वास के साथ कहा प्रन्तु क्या कहा उसने अपने शब्दों पर इस बात को विचारा नहीं उसने कि जो भी कुछ बोला बिना विचारे बिना कुछ समझे बोला embarrassed यह pronunciation दे रखे हमने embarrassed की जब शा साउंड के बाद, चा साउंड के बाद, शा साउंड के बाद, का साउंड के बाद, गा साउंड के बाद, फा साउंड के बाद, एडी एड किया जाए, डा साउंड यह टा में चेंज हो जाती embarrassed, washed, laughed, worked, feeling shy, शर्मिंडगी महसूस की do not ask about his personal life, he will feel embarrassed इस्थ, what is bleak, bleak means chameless, उदास, अंधकार में, उजाड, निराशा जनक, bleak world, साहिब लीव डिने bleak world, साहिब एक ऐसी दुनिया में रहता था, जो अंधकार में थी, जिसमें कोई भूश्य उजबल नहीं था, यह सारे शाब लॉस सप्रिंग के है, इसलिए साहिब और अनिस उदेशे की घूमना, wander above the streets with his friends, साहिब अपने दोस्तों के साथ गलियों में घूमता है, roams, अलागी उदेशे है उसका, उदेशे fix नहीं है कि इसी गली में उने कुछ मिलेगा, इसलिए वो इधर उधर टहल कदमी करते हैं, तब उने जाके थोड़ा बहुत कच्रा मिल जात है, he shuffles, बदलना, here it means feels uncomfortable, जब he shuffles his feet and says nothing, जब वो असकुद महसूस करता है, उनकमपडेबल महसूस करता है, लेखिका को कोई जवाब नहीं दे पाता, तब वो कभी उस पांग पे अपना वजन डाल के, कभी उस पांग को shuffle करता है, जैसे की uncomfortable महसूस कर रहा हो, along this, this is only an excuse to explain away a perpetual state of poverty, shoes की बात चल रही है कि बच्चे shoes क्यों नहीं पहनते, तो उस context में ये line है, कि जो वो कहते हैं कि माने self से उतार के नहीं भी ये shoes नहीं पहने, लेखिका कहती है कि ये एक बहाना है, perpetual state of poverty को explain करने का, perpetual होता है, जो निरंतर चल रहा हो, that is unending, जो खतम ना होने वाली, स्थिती हो से perpetual गएते हैं, 12th word is the temple which was now drowned in an air of desolation, misery, drowned in something means, drowned in something means that is lost or covered in, वैसे तो drowned डूबना होता है, तो यहाँ पे थोड़ा symbolical way में इस word को use किया गया है, मंदिर की बात चल रही है, जो डीपी वाला मंदिर है, कहानी अनिस जंग बता रही है कि वह मंदिर ऐसा लग रहा था, जैसे वह मंदिर के आसपास का जिवन उजड़ हो चुका है, वह निर्जनता उसमें आ चुकी है, इस से phrasal work, if we say the village is drowned in darkness, it means darkness has covered the whole village, अगर हम कहें कि य सारा गाउं अंधकार में डूबा हुआ है, तो we use the word drown, 13th word is, the bear foot rag pickers leads me to Simapuri, a place on the periphery, periphery का मतलब देना आपको, periphery means बहरी हिस्सा, जैसे गाउं में फिरनी होती है, pronunciation of the word is also given periphery, periphery, it's not periphery, periphery of Delhi, that is Simapuri, yet miles away from it, metaphorically का मतलब प्रतिकात्मक्त्री के से, Symbolical way में जब आप कहते हैं, तो that is also called metaphorical, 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 15th word, Simapuri was then a wilderness, wilderness, निर्जन जहां कोई न रहता हो, area that is not in use, 16th word is with roofs of tin and torpillin, devoid of sewage, devoid का मतलब आपको उपताना है, devoid means lacking in, बिना, के बिना, रहित, sewage रहित है, sewage नहीं है उस इलाके में, 17th, say a group of women in tattered सारीज, chattered means torn, 40th, you don't stop scourging, scourging पहले भी आचुक है, scourging means मेहनत करते हुए ढूणना, searching intensely, गहनता के साथ, और there is hope of finding more, किसी अमीद में कि कुछ और मिलेगा, तो किसी धेर में कुछ तलास करना, that is called scourging, 19th word is it has acquired, acquired means upload करना, achieved, the proportion, proportion यहाँ समानता, equalities of a fine art, वो जो कला है इनके, जितने भी रख पीकर्स हैं, जब ये कुड़ा बीनते हैं, कुड़े में से कुछ find out करना चाहते हैं, जिस तरीके से ये find out करते हैं, तो ऐसा लगता है, जैसे वो कला इन्होंने हासिल कर लिये, कला प्राप्त कर लिये अपने काम में, बड़े कलात्मक ढंग से वो कुड़ा बीनते हैं, 20th word is for the children it is wrapped in wonder, wrapped means lift हुआ, covered, 21st word, phrase, for the elders it's a means of survival, means of survival means जीवित रहने का एक साधन, 22nd word, content, I like the game, he hums, content, to watch it standing behind the fence, content means satisfied, संतुष्ट, 23rd word is discarded, the fact that they are discarded shoes of some rich boy, discarded means फैंका हुआ, या फैंके हुए, जो shoes साहिब को मिले थे, जिनको उसने पहना हुआ था, those words discarded shoes, किसी अमीर बाप के बेटे ने उन्हें फैंक दिया हुगा, 24th word is, but the game he is watching so intently, is out of his reach, जिस गें को साहिब इतने गोर से देख रहा है, बड़े ध्यान से देख रहा है, intently means बहुत ही ध्यान से, वो उसकी पहुच से बाहर है, out of reach means पहुच से दूर, 25th word is, looms, his dream looms like a miraj amidst the dust of states, loom means appears unclear, जो असफ़स्ट दिखाई दे, उसे looms कहेंगे, miraj भ्रह्म होता है, जो रियल में कुछ और होता है, भ्रह्मित करने वाले को miraj कहते हैं, 26th word is, with high temperatures in dingy cells, dingy means छोटी, cells means कोठड़ी हैं, यह जो चूरिया बनाने वाले लोग हैं, बच्चे हैं, यह छोट-छोटी कोठ़डियों में काम करते हैं, जहां पे हावा और रोस्टनी परवेश नहीं करती, 27th word is slog, slog means गुजारना, जैसे कोई घसीट के अपने वक्त को गुजारता है, बहुत ही boring तरीके से, उस तब slog word यूज होता है, 28th, मुकेश आईज बीम, as he volunteers to take me home, अनिस जंग कहती है, कि जब मुकेश ने offer दिया, उनको कि वो उनको अपने घर ले जाना चाहता है, तो जब वो volunteer कर रहा था, swim को सिवा में लगाना होता है, volunteer करना, बीम का मतलब चमक, उसकी आँखों में चमक आगी थी, जब वो swim को कह रहा था, कि मैं आपको अपने घर ले जाऊंगा, he was volunteering himself, he volunteered himself to help the author take her home, 29th, we walk down stinking lanes, choked with garbage, past homes that remain hovels, with crumbling walls, wobbly doors, no windows, तो लेकिका ऐसी गलियों में से जारही है, जिन में बदबू पहली हुए है, stinking बदबू दर होता है, ऐसी lanes, lanes में इस गलिया, those were choked with garbage, जो कुड़े करकट से भरी पड़ी है, ऐसे घरों के पास से वो गुजरे, जो लगते हैं कि ये जुगी जौपडिया, hounds जुगी जौपडियों के लिए यूज़ किया गया, जिनकी दिवारे crumbling हैं, गिरने वाली हैं, wobbly doors हैं, ऐसे दर्वाजे हैं जो अगर थोड़ा सा धक्ता मार दिया जाएं तो गिर जाएं, 38, crowded with families of humans and animals co-existing in a primeval state, primeval means आदिकालिन, पुरातन, ancient times से बिलोग करने वाली चीज़ को primeval कहते हैं, crowded with families of humans and animals co-existing, ऐसे घर हैं जिनमें मुनस्ट्रे भी रह रह रहे हैं और जानवर भी रह रहे हैं, एक साथ रह रहे हैं, co-exist कर रहे हैं, तो देखने में लगता है जैसे ये स्थिती इसी पुराने जमाने की हो, जैसे हड़पन, civilization या इससे दूर की कोई civilization हो, जब कोई progress, human progress ना होई हो, बैंक जे वोबली, वोबली मीज़ डग मगाता हुआ, गिरने के गजार पे हो दो, shaky, higher and over with his foot and pushes it open, तो मुकेश लेखिका को ऐसे एक घर के सामने ले जाता है, जिसका दरवाजा वोबली है, वोबली मीज़ डग मगाता हुआ गिरने के कगार पे है, तो उसको अपने पैर से open करता है, तो घर में देखा की एक तरफ फायर वूड है, चुला बनाओ जिसमें आग जल रही है और उपर उसके बड़ा सा बरतन वेसल, मेंज बरतन रखा हुआ है, और जिसमें स्पीनेच लीव्स पक रही हैं, सीजलिंग मेंज गर्मा गर्म पक तप्टी, 34th, in this case, दालडर इस न इंपावरिष्ट बैंगल मेकर, तो लेखिका बाते करती हैं, परिवार बार वालों से बाते करती है, तो यहां पे अलडर का जिकर है एक का, जो की इंपावरिष्ट वर्ड यूस किया जिसके लिए, गरीबी से गरस्त, पावर्टी स्टिकन वेंगल सेल उसे कहा है वरीवी से ग्रस्त है He has failed to renovate Renovate करना होता है रिपेर करना Modernize करना किसी घर का किसी बिल्डिंग का नुमी नहीं करन करना Send his two sons to school 36th Lying Mounds Mounds क्या होता है धेर चूडियों के spirals धेर के धेर में रखे हुए Unkempt Ast West बेतर्तीब में जो धेर है वो सिस्टम में नहीं लगे हुए बेतर्तीब में Ast West Are piled on for wheeled hand cards Hand cards जो होते हाथ से चलाने वाले रेडियों के उपर ये चूडियों के धेर लगे हुए जो Ast West 37th word is Shanti Shanti means small The narrow lanes of the Shanti town फिरोजबाद के लिए यहाँ Shanti word यूज के अगया है Small town है 38th word is Huttments And flickering And in dark Huttments Next to lines of flames Of flickering oil lamps Huttments जो पड़िया Flickering oil lamps होते हैं जिनकी लाव ठिम्टे मारे ही हो Flicker करना ठिम्टे माना 39th word is auspiciousness Povitrata Sanctity It symbolizes an Indian woman's suhaag Auspiciousness Povitrata 40th word is draped It will dawn on her suddenly one day When her head is draped with a red whale Dawn सुबह के समय को गहते हैं सूरज निकलने से पहले का time जो होता है Dawn होता है परन्तु यहाँ पे dawn का मतलब सुबह का time नहीं है It will occur on her It will occur in her mind Subtly one day यह समय उसको अचानक से कभी आएगी जब उसके सिर को एक लाल दुपटे से ढख दिया जाएगा Cover कर दिया जाएगा Draped का मतलब यहाँ पे cover करना 41st word is lament The young men echo the lament of their elders जब लेखिका उनसे बात करती है नوجवान लड़कों से कि तुम organize होके कोई अलग से कोई काम कर लो तो यह वी रोनर होते हैं जो उनके fathers भेंग वही बात कहते हैं कि उनके पास पैसा नहीं है अगर ओ डेयर करें इस circle को तोड़ने का तो उन्हें वापिस tradesmen के दोवारा या mediators के दोवारा पुलिस के दोवारा किसी case में फसा दिया जाएगा और वापिस उन्हें वहीं भज़िट के लिए लजाया जाएगा 42nd years of mind numbing trial have killed all initiative and the ability to dream लेकि वाज़ हैती है कि कि जो कड़ी महनत है सधियों से ये कड़ी महनत करते आए हैं ऐसी महनत जो दिमाग को Zwie सुन कर दे दिमाग को इस काबिल नहीं रखती जिससे वो कोई initiative ले सकते हैं कोई शुरुवात कर सकते हैं initiative लेना होटा है शुरुवात करना कुछ सपना नहीं ले सकते हैं सपना लेंगे तो उस काम को करना सोचेंगे तो सपने आते ही नहीं इनको क्योंकि दिन भर कडी मुशकत में ठक जाते हैं और रात को सो जाते हैं फिर अपने काम में लग जाते हैं Young men who have fallen into the vicious circle of middle men who trapped their fathers and forefathers Young men भी इसी कुछ चकर का शिकार बन चुके हैं Vicious means bad circle, चकर Vicious circle कुछ चकर होता है जिसमें बिचोलिये हैं, पुलिस वाले हैं, वैपारी हैं और इनके forefathers, इनके पूरवज भी उसी चकर में फसे हुए वहां से ये निकल नहीं सकते 44th, we are the ones who will be hauled, hauled up by the police beaten and dragged to jail for doing something illegal जब लेखिका इनसे गहती है कि आप कोई काम कीजीए कोई अपने आपको और गनाइस कीजीए इस कुछ चकर से बाहर निकलिए तो गो कहते हैं कि अगर हम ऐसा करेंगे तो पुलिस हमें वापस हमारी जगहों पर ले आएगी हमें पीटा जाएगा, जेल में घसीट के डाला जाएगा और हमारे अगेंस्ट कोई illegal कारिये लगा दिये जाएगा कोई हम पे blame कर दिया जाएगा कि कोई illegal activity का दोश उनके लगा दिये जाएगा तो haul करना होता है घसीट कर लाना 45th, they talk endlessly in a spiral that moves from poverty to app थी बाते उनकी spiral way में चलती है गरीबी से indifference की तरफ उदासींता की तरफ app थी क्या होती है जब भावनाओं की कमी होती है उदासींता होती है उसकी बात होती है app थी indifference burdened by the stigma, stigma होता है धबदाग और 47th है he is content to dream of cars that he sees hurtling hurtling टेजी से move करती हुई down the streets of his town जो उसके शहर में फिरोजाबाद में दोरती है उनके बारे में ही वो सपना ले सकता है हवाई जहाज का वो सपना नहीं ले सकता इस तरह से ये lesson के word meaning end up हो जाते है I shall come up with another video lecture on some words from any lesson till then have a nice day आप इनको learn कीजिए और अपनी vocabulary को strong कीजिए Thank you Thank you Thank you झाल झाल